रखते हैं। और आज जो प्रोसेस हम लोग समझेंगे वो एक सेटअप की तरह उसको आप यूज़ करेंगे और दूसरा एनालिसिस के लिए। एनालिसिस किया जाता है इंडेक्स का, इंडेक्सेस का और स्टॉक्स जो आप बाई करने का सोच रहे हो उनका, ठीक है, टेक्निकल के तौर पे कि टेक्निकल्स को देखकर आप समझ पाइए कि एक इंडिविजुअल कैंडल से कि अगला मोमेंटम क्या होगा, अगला हफ्ता कैसा होगा। तो जब वीकली क्लोजिंग हो तो हम लोगों को एक काम हमेशा करना चाहिए, वीकली क्लोजिंग पर सारे इंडेक्स को वन बाई वन हमको एनालाइज करना चाहिए कि अगले हफ्ते हमारे ट्रेड प्लान क्या होने वाले हैं, ठीक है। पिछले हफ्ते भी हम लोगों ने एक एनालिसिस किया था, इस हफ्ते भी करेंगे, ठीक है। तो जब मैंने पिछले हफ्ते एनालिसिस किया तो मैंने आपको कुछ बातें बताई थी, क्या क्या ध्यान रखना है, टॉप टू बॉटम अप्रोच पहली चीज़। दूसरा, और जिस सेक्टर का एनालिसिस कर रहे हैं कि जैसे इंडेक्स निफ्टी फिफ्टी का एनालिसिस कर रहे हैं तो उसके हैवी वेटेज जो स्टॉक हैं, ठीक है, उनके फॉर्मेशन कैसे हैं। तीसरा, क्या निफ्टी और उसके हैवी वेटेज स्टॉक्स के फॉर्मेशन एक दूसरे से मैच कर रहे हैं, क्या प्राइस एक्शन एक दूसरे से मेल खा रहा है। और फिर जब एक्ट करेंगे, मतलब मंडे को जब बाजार जब एग्जीक्यूशन होगा तो दोनों वेटेज एक जैसे होने चाहिए, दोनों का फॉर्मेशन प्राइस एक्शन एक जैसा होना चाहिए, है ना। चलिए अब हम लोग वन बाई वन एक एक चीज़ों को सीखते हैं। एक फॉर्मेशन भी मैं आपको सिखाऊंगा यहीं पर, क्योंकि अभी बना हुआ है तो उसके साथ हम लोग सीख लें, बेहतर है, ठीक है। एक्टिव नहीं हुआ है, कैसे काम करेगा कैसे नहीं करेगा वो समझ लेंगे, ठीक है। चलिए अभी हम लोगों ने क्या देखा बैंक निफ्टी में, निफ्टी में बताइए, हम लोग एक अप ट्रेंड में थे इसके पहले, प्राइस ऊपर की तरफ मोमेंटम में था और इस मोमेंटम में हम लोग एक हायर हाइस के फॉर्मेशन में ट्रेड कर रहे थे। इस हायर हाइस के फॉर्मेशन में एक मोमेंटम हुआ कि प्राइस कंसोलिडेशन के बाद कंसोलिडेशन रेंज के हाई ब्रेक किया, लेकिन हाई ब्रेक करने के बाद ब्रेकआउट वैलिडेशन होने से पहले ब्रेकआउट वैलिडेशन की कोशिश हुई, ये यहाँ पर हाई ब्रेक हुए, ब्रेकआउट वैलिडेशन की कोशिश हुई, लेकिन ब्रेकआउट वैलिडेशन पे डोजी फॉर्मेशन हुए और जो पिछले दिन के O H L C open high low close को टच नहीं कर रहे थे। ऐसे फॉर्मेशन ट्रेंड रिवर्सल या ब्रेकआउट फेलियर को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ऐसे फॉर्मेशन जब डोजी का फॉर्मेशन एक ट्रेंड के बाद हुआ हो, जो पहले आ गया हो, फिर उसके बाद जहां पर ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन हो रहा हो या ट्रेंड पूरा चल गया हो, तब एक कैंडल का फॉर्मेशन जहां previous day O H L C open high low close को टच ना किया जाए, वहां ट्रैपिंग की संभावना बन जाती है और प्राइस वहां से रिवर्स हो जाता है, ठीक है। तो प्राइस यहाँ पर निचले, निचले स्तर की तरफ लौटा और ये बायर जिन्होंने इतने समय तक खरीदारी की, ये दोबारा उसी जोन में प्राइस को बचाने की कोशिश कर रहे थे जिस कैंडल से ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकडाउन हुआ इस जोन का, उसको रोकने की कोशिश की और उसके नीचे एक भी कैंडल क्लोज नहीं होने दिया, दोबारा प्राइस को ऊपर लेकर आ गए। मतलब ये पूरा एक जोन अभी तक जो बना है वो बायर और सेलर की बीच की फाइट को दर्शा रहा है, ठीक है, क्या हुआ इस जोन में अभी तक? एक लड़ाई चल रही है बायर सेलर के बीच, खींचातान चल रही है। कैसी? कौन अपनी तरफ price को ले जाएगा? एक्यूमुलेटर एक्यूमुलेट कर रहा है, डिस्ट्रीब्यूटर डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। एक्यूमुलेशन कौन करता है? बायर। डिस्ट्रीब्यूशन कौन करता है? सेलर। ठीक है, तो बायर एक्यूमुलेशन कर रहा है और सेलर डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है। अच्छा, ये इतनी बड़ी लड़ाई क्यों चल रही है? कारण क्या है इसके पीछे? इसके पीछे कारण है एक बड़ा अप ट्रेंड। price अठारह नौ सौ से चलकर हाई लगाकर आया है कहाँ? बाईस हजार के। तो उन्नीस हजार से बाईस हजार की रैली अगर आप कैलकुलेट करें तो ये तीन हजार पॉइंट की रैली होती है। तीन हजार पॉइंट की रैली के बाद बाजार में एक करेक्शन तो लाजमी है, होना चाहिए। तीन हजार पॉइंट की रैली इंडेक्स में बहुत बड़ी रैली मानी जाती है सर, छोटी रैली नहीं होती। और वन साइड मोमेंटम में हुआ है, एक तरफ मोमेंटम में हुई तो छोटी रैली तो है नहीं, बड़ा प्राइस एक्शन था, बड़ा मोमेंटम था। तो इस बड़े मोमेंटम में एक करेक्शन को मार्केट मांगता है। तो करेक्शन दो तरह से होता है, पहला प्राइस वाइज करेक्शन की भाव गिर जाए, दूसरा टाइम वाइज करेक्शन की भाव वहीं रुक जाए। अच्छा, दोनों करेक्शन में समय बराबर लगता है। अच्छा, कोई प्राइस चल कर जाएगा सौ से दो सौ तक, फिर वो करेक्शन करे, करेक्शन करे, करेक्शन का मतलब भाव दोबारा से सही हो जाए। ठीक है, करेक्शन का मतलब क्या है? सही होना। जब जो इम्पैक्ट में price ज़्यादा चला गया, छोटे मोटे खरीदार भी खरीद कर खरीदते रहे तो price ज़्यादा चल गया, तो वो करेक्टिव मोड में आएगा, अपना एक सही भाव, सही परिस्थिति को दिखाएगा। ठीक है, तो वो करने के लिए price को नीचे आना होगा। तो 200 का भाव 160 तक आएगा, फिर लौट कर जाएगा, तो इसमें भी समय लगेगा। ये प्राइस वाइज करेक्शन हो गया कि भाव ने गिर कर करेक्शन किया, फिर लौटा, एक समय लिया। दूसरा करेक्शन, अच्छा लौटा और गया जो समय लगा, और जब पहुंचा तो मान लेते हैं एक महीने का समय लगा, तो दोबारा भाव लौट कर क्या हो गया, 200 हो गया। तो टाइम वाइज करेक्शन नहीं, प्राइस वाइज करेक्शन, और समय भी लगा। दूसरा करेक्शन, कोई price 100 से 200 हो तो गया, फिर वो गिरा नहीं, एक महीने वहीं रुक गया, तो एक महीने बाद यहाँ भी भाव 200 था, यहाँ भी भाव 200 है, तो price वही है। यहाँ करेक्शन प्राइस वाइज हो गया, यहाँ करेक्शन टाइम वाइज हो गया। तो दो तरीके के बाजार में करेक्शन होते हैं। ठीक है, तो अभी जितना करेक्शन हम लोगों ने ये देखा है, ये टाइम वाइज करेक्शन था। अच्छा, इसको करेक्शन हम लोग बोल नहीं रहे हैं, कारण क्या है? इस price पर बायर सेलर एक बड़ी फाइट करते हुए दिख रहे हैं, इस कारण से नहीं बोल रहे हैं। अब हमारे लिए बायर सेलर की फाइटिंग का जोन बहुत महत्वपूर्ण है। बायर सेलर जहां फाइट कर रहा है वो जोन बहुत महत्वपूर्ण है। ये मार्क कर लिया पूरा जोन, अच्छा किया जो मार्क कर लिया हम लोगों ने सर। क्यों? क्योंकि अब इस जोन के अंदर जब तक price है तब तक हम लोग बड़ा मोमेंटम नहीं देखेंगे। क्या मैंने बोला? जब तक इस जोन के अंदर price है तब तक बड़ा मोमेंटम नहीं देखेंगे। क्यों ऐसा बोल रहा हूं? देखिए, बाजार में बड़े खरीदार और बिकवाल इंस्टीट्यूशन बायर और इंस्टीट्यूशन सेलर होते हैं। इंस्टीट्यूशन बायर कौन? जिनके पास थाउजेंड्स ऑफ सीआर में फंड है। इंस्टीट्यूशन सेलर कौन? जिनके पास थाउजेंड्स ऑफ सीआर में फंड है। इनके लिए खरीदने के लिए है, इनके पास बेचने के लिए है सर।
तो जब इतने बड़े खरीदार एक जोन में आपस में ही price को ऊपर और नीचे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, और उस बीच में मैं बोलूं कि मैं दस लाख रुपए लगाकर इस price में अप ट्रेंड देख रहा हूं, बेवकूफी हुई कि नहीं हुई? साफ दिख रहा है ना? थोड़ा सा हार्ड शब्दों में बोला हूं, है ना, थोड़ा सा मुश्किल कि आपको समझ में आए जो लहजा मैं आपको इस्तेमाल कर रहा हूं उसको आप कनेक्ट कर पाइए, ठीक है। तो मुश्किल हुआ कि नहीं हुआ? तो हमको क्या करना है, इतने बड़े खरीदार और बिकवालों की लड़ाई से बचना होगा। तो हमको इस जोन के अंदर एक न्यूट्रल अपना माइंड रखना है, ना तो बायर की तरफ है ना सेलर की तरफ है, ठीक है। अच्छा, फिर मैं बोलूंगा कि फिर आप मुझसे पूछना चाहिए कि ना तो सर आप बोल रहे हैं बायर की तरफ है ना सेलर की तरफ है, तो फिर क्या करूं? तो मैं बोलूंगा कि जो लेवल मार्क किए हैं उनको नोट डाउन कर लीजिए। नोट डाउन करने का मतलब क्या है, याद रखिए कि बड़ा मोमेंटम बाजार में तभी होगा जब बाजार 21,116 ये जो price इसके हाई लगे ये ब्रेक होंगे, तब अप ट्रेंड देखेंगे। क्यों? तब खरीदार इस बिकवाल से जीत जाएगा, तो बायर का एक्यूमुलेशन ज़्यादा होगा तो डिमांड होगी, खरीदार ज़्यादा हो गए, सेलर उतना नहीं सेल कर पाए, तो बाजार में शॉर्टेज किसकी है? सप्लाई की। जब बाजार में शॉर्टेज है सेल करने वालों की, तो price क्या करेगा? हायर हाइज के फॉर्मेशन, महंगा होता जाएगा जाएगा। क्यों? खरीदार बहुत खरीद रहे हैं, यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, तो price महंगा होता जाएगा। अच्छा, अगर ये लो ब्रेक कर जाए तो क्या होगा? जो एक्यूमुलेशन यहाँ हो रहा था वो इतना नहीं हो पाया कि price में इस price को यहाँ पर हायर लेवल पे सस्टेन करा पाए, तो सेलर ज़्यादा हो गए, सेलर ज़्यादा हो गए तो price डाउन ट्रेंड में जाएगा। तो जब भी ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो तो उसके वैलिडेशन के साथ इसको ट्रेड किया जा सकता है। अच्छा, फिर आप पूछेंगे तो इस जोन में क्या किया जाए? इस जोन में इंट्राडे ट्रेडर सिर्फ रिस्क रिवॉर्ड को ट्रेड कर सकते हैं, दूसरा हेज पोजीशन को ट्रेड किया जा सकता है, उसके अलावा कुछ भी नहीं। रिस्क रिवॉर्ड को ट्रेड करना क्या होता है? छोटे सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ट्रेड करना, ये रिस्क रिवॉर्ड को ट्रेड करना हो कि price जब भी सपोर्ट के पास आए और घूमने लगे लॉन्ग कीजिए, price रेजिस्टेंस के पास आए और घूम जाए तो शॉर्ट कीजिए। सपोर्ट, छोटे रेजिस्टेंस सपोर्ट, इसके बीच के लेवल में भी जहां सपोर्ट रेजिस्टेंस बने उनको भी ट्रेड किया जा सकता है, ठीक है। price गया रेजिस्टेंस के पास, लॉन्ग शॉर्ट कीजिए, नीचे आया सपोर्ट के पास, लॉन्ग कीजिए, फिर सपोर्ट के पास आया फिर लॉन्ग कीजिए, फिर रेजिस्टेंस के पास गया, कल पहुंचा था, फिर शॉर्ट कीजिए, गिर गया। बस सपोर्ट रेजिस्टेंस को ट्रेड करते रहिए, खुश रहिएगा। जब ये ब्रेक होंगे, इनका वैलिडेशन होगा, तब वन साइडेड, फिर एक शॉर्ट कुछ करना छोड़ देना है, हर बार स्विंग हाई ब्रेक होने पर एचबीबी पर बाई करना होता है, ठीक है। इसी तरीके से लो ब्रेक हो जाए तो एलबीबी पर पुट बाई करते रहिए, जितनी बार लो ब्रेक हो पुट बाई करते रहिए, price गिरता रहेगा, डाउनफॉल होता रहेगा।
बात क्लियर हुई? अच्छा, ये इतनी जितनी मैंने आपको बात बताई इसमें आप, मुझे लगता है कि अब आपको क्लियर होगा जो मैंने बताया। अब यहाँ पर एक फॉर्मेशन और है, अगर गौर करें तो। कल मैंने आपका एक सेशन किया, मैंने आपका सेशन किया एम फॉर्मेशन पे, जिसमें eight exponential high moving average को भी यूज़ किया। अगर अभी तक उस सेशन को आपने नहीं देखा है तो चैनल को ओपन कीजिए, देख लीजिए, या फिर डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ भी उसको मेंशन किया गया है, वहाँ भी आप उसको देख सकते हैं टेलीग्राम को ओपन करके, ठीक है। व्हाट्सअप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर सारे अपडेट्स आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो देखिए एम फॉर्मेशन क्या होता है, एक price जो अप ट्रेंड में है वो इस तरीके से चलते हुए एक लास्ट हाई बनाएगा, कल ही मैंने समझाया, और फिर price नीचे आएगा, फिर हाई को ब्रेक करने से पहले हाई के पास जाएगा, ब्रेक करने से पहले नीचे आकर लो ब्रेक कर दे, शॉर्ट कीजिए, price गिर जाएगा। अगर आप गौर करें तो ये हायर हाइज का फॉर्मेशन दिखता है, दिखता है। अब price ने जब लास्ट हाई ब्रेक किए, फिर नीचे आया, अब ये लास्ट स्विंग लो भी ब्रेक किया, अब ऊपर गया तो उस हाई को अभी तो निकला नहीं, अभी निकला क्या, नहीं निकला। और अब अगर price आके ये लास्ट लो ब्रेक किया तो ये फॉर्मेशन क्या बन जाएगा, अभी नहीं है। आप लोग कल आके बोलेंगे कि आपने बोला था गिर जाएगा, अरे नहीं सर, अभी गिरने का कुछ सोचना ही नहीं, अभी तो सिर्फ रेंज को ट्रेड कीजिए। अभी हमारा व्यू न्यूट्रल है, कुछ भी व्यू नहीं, आइदर अपसाइड नाइदर डाउनसाइड, ना तो ऊपर देख रहे हैं ना तो नीचे देख रहे हैं, ध्यान रखिए इस बात को, ठीक है। न्यूट्रल व्यू में है, सिर्फ सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेड करेंगे। कब? जब तक बाजार इक्कीस दो सौ और इक्कीस बाईस हजार सौ के बीच में। बात क्लियर हो गई? कुछ भी ट्रेंड को नहीं हम लोग देखेंगे। इसके बाद सिर्फ सपोर्ट रिस्क रिवॉर्ड को ट्रेड करना है, इसके बीच में न्यूट्रल व्यू, इंट्राडे में जैसा मार्केट बनेगा इंट्राडे में ट्रेड्स होंगे, और हेज पोजीशंस ले सकते हैं। हेज को एग्जीक्यूट करके बैठिए जब तक बाजार इस रेंज में। अब आप ही देख लीजिए सर, मेरे बताने की बात नहीं। ये चौदह दिसंबर का दिन है और आज कितनी तारीख है, दो फरवरी। सोचिए लगभग डेढ़ महीने से ऊपर का समय हो गया। price का मोमेंटम क्या है, इक्कीस तीन सौ से आज की क्लोजिंग इक्कीस आठ सौ पाँच नौ सौ, बताइए पाँच सौ पॉइंट का मोमेंटम। इस पाँच सौ पॉइंट के मूवमेंट अगर पीछे से देखिए तो और कम है छह दिसंबर से, यहां से देख रहे हैं तभी इतना पाँच सौ पॉइंट का मोमेंटम। और पाँच सौ पॉइंट के मोमेंटम में बाजार ने डेढ़ महीना गवा दिया। अब बताइए इस डेढ़ महीने में कितने स्ट्राइक price बाईस हजार सौ के छह वीकली एक्सपायरी पड़े हैं, इक्कीस हजार दो सौ के छह सात वीकली एक्सपायरी पड़े, ये सारे वीकली एक्सपायरी बाईस हजार दो सौ के इक्कीस, बाईस हजार सौ दो सौ के, इक्कीस हजार सौ के नीचे दो सौ के, सभी ये जीरो हो गए कि नहीं हो गए? कुछ भी इनमें प्रीमियम, छह बार प्रीमियम जीरो करने का मौका मिला और आपने क्या कमाया, बायर ने क्या कमाया, कुछ भी नहीं। price रेंज में पाँच सौ पॉइंट का टोटल मोमेंटम है। यही तो हैज करने वाले ट्रेडर का फायदा है सर, यही तो हम लोग अर्न करते हैं, और क्या अर्न करते हैं, यही हमारी अर्निंग है।
ठीक है, आप समझिए। तो मैंने क्या बताया, ये फॉर्मेशन कैसा बनता हुआ दिखता है, price हाई तक गया, नीचे आया, अभी ये हाई ब्रेक नहीं हुए। जब हाई ब्रेक हो जाएंगे तो ये एक्टिव नहीं रह जाएगा, ध्यान रखिए, हाई ब्रेक हो सकते हैं। ठीक है, हमको क्या करना है, इस लेवल पे नजर रखनी। अगर ये लो ब्रेक होंगे तो समझिए अब शॉर्ट बनेगा, और शॉर्ट बना नहीं तो आप वहां एक्टिव हो जाइएगा, फिर आपके लिए ही मोमेंटम है सर, है ना। फिर यहाँ पर अगर शॉर्ट बन गया तो समझिएगा कि अब डाउनफॉल आएगा, बाजार गिरेगा, अब करेक्शन आएगा। ठीक है, तो एम फॉर्मेशन के लिए थोड़ा हम यहाँ पर जब price 21,100 के नीचे ट्रेड करेगा तब हम एक मन बनाएंगे शॉर्ट सेलिंग का। ठीक है, उसके पहले कोई शॉर्ट सेलिंग नहीं करनी, ध्यान रखना। लॉन्ग कब करेंगे, जब ये हाई निकलेंगे। अच्छा, इतना समझ लिया जितना मैंने बताया। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हम लोग और ऐड ऑन करते हैं। अभी की कैंडल का फॉर्मेशन, ठीक है, अभी की कैंडल का फॉर्मेशन जो अभी इस रिसेंट प्रीवियस सेशन फ्राइडे को कल के दिन बना, इस कैंडल का फॉर्मेशन कैसा है, एक इन्वर्टेड हैमर का फॉर्मेशन है, रिजेक्शन फॉर्मेशन कहते हैं इसको, सेलर का price कहते हैं, होता नहीं है, कहते हैं। ठीक है, समझिए सेलर का price है। कैसे सेलर का price है ये समझिए, ओपन और क्लोज। मैंने कहा कोई price 200 पर खुला और 200 बंद हो गया, या 201 बंद हो गया, चलिए, तो आप कहेंगे भाव तो ऊपर चढ़ के बंद हुआ है, एक रुपये प्लस दिखता है सर। आप इसको कैसे कह रहे हैं कि ये पॉजिटिव price नहीं है, सेलर का price है? तो मैं आपको बोलूँ, ओपन टू क्लोज में price 210 तक चल कर गया था। अब बताइए, अब सोचिए, कोई price 200 पर खुला और खुलने के बाद उसमें 10 रुपए की खरीदारी आई, बाइंग आई, और बाइंग किसने की होगी? एक खरीदार, बड़ा खरीदार होगा, 5% का मूव है, बड़ा खरीदार होगा। ऐस इसी तरह कल इंडेक्स जब ओपन हुआ तो ओपन होने के बाद इक्कीस आठ सौ से कहाँ तक बाइंग आई, 22,120 तक। तो ये एक अच्छी बड़ी बाइंग है, तीन साढ़े तीन चार पर चार सौ पॉइंट की, तीन साढ़े तीन सौ पॉइंट की, चार सौ पॉइंट की बाइंग बड़ी बाइंग होती है इंडेक्स के लिए, निफ्टी फिफ्टी जैसे इंडेक्स के लिए, है ना। तो price इसी तरीके से यहाँ देखिए, एग्जाम्पल देखिए, 200 का भाव 210 हो गया, तो 210 होने में ये एक बड़ा खरीदार है कि नहीं? अच्छा, इतने बड़े खरीदार को देखकर क्या कोई सेलर कोशिश करेगा सेल करूंगा कर मैं? नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए ना। लेकिन इतने बड़े सेलर के बायर के होने के बावजूद कोई सेलर ने हिम्मत किया और 9 रुपए की सेलिंग कर दी क्लोजिंग तक। एक तो क्लोजिंग के टाइम पर की। अब यहाँ पर सेलर की दो फायदे हो गए। पहला ये कि अगर सुबह वो सेल करता तो 200 रुपए को बेचने को मिलता, जब उसने बाद में सेल किया दोपहर में 210 बेचने को मिल गया, महंगा भाव बेचने को मिला। कोई चीज़ आपके पास अभी बिक रही है 200 रुपये की और एक घंटे बाद वो 210 की बिके, तो 10 रुपये का ज़्यादा मुनाफा हो गया कि नहीं हो गया? और ये तो बाजार है सर, 10 पॉइंट कितना होता है, आप लोग इसकी कीमत समझ सकते हैं।
है ना। तो ऊपरी स्तर पर सेल करने का मौका मिल गया। एक तो ये उसका बेनिफिट रहा। दूसरा, एक बड़े बायर को काट कर सप्लाई लाया, सिर्फ सेलिंग नहीं है, बाइंग को कट करके सेलिंग है। अच्छा, कोई बायर जिसने ये खरीदारी की, अब या तो वही दोबारा खरीदने की हिम्मत करे तो वो इस बायर सेलर से फाइट करे। दूसरा, अब कोई दूसरा खरीदार इस सेलर को देखकर क्या आप खरीदारी करने आएगा दोबारा? नहीं, वो तो ये देखेगा ना, जब इसने इतने बड़े बायर के सामने सेलिंग करने की कोशिश कर दी तो मैं खरीदने जाऊं तो मेरे सामने भी कर सकता है। तो जब इतनी बड़ी बाइंग काट दी गई है तो दूसरे बायर भी यहाँ पर न्यूट्रल हो जाएंगे, खरीदने की कोशिश नहीं करेंगे। ऐसा कैंडल का फॉर्मेशन है ना। तो यहाँ पर कहा जाता है कि सेलर यहाँ पर एक डोमिनेशन पोजीशन में आ जाता है, क्योंकि उसने सिर्फ बिकवाली नहीं की, एक बड़े खरीदार को काट कर बिकवाली की। जब ऐसी सप्लाई आती है तो और खरीदार भी इंटरेस्टेड नहीं रह जाते और बायर्स भी इंटरेस्टेड नहीं, इसी बायर को छोड़कर। अब इसी के ऊपर खतरा मंडरा रहा है, यही चाहे तो अपनी पोजीशन को बचा सकता है, बाकी कोई नहीं बचा सकता। जब ये कैंडल का फॉर्मेशन होता है तो देखिए मैं आपको क्या बोलता हूं, मैं नहीं बोलता ये सेलिंग का कैंडल है, नहीं, हाँ सेलर का बेनिफिट हुआ है, सेलर को एक मौका अच्छा मिल गया है, उसने उस मौके को बहुत अच्छे से पकड़ लिया, भुना लिया। लेकिन सेलर तब जीतेगा जब इस पूरी 200 के नीचे price आ जाएगा, जब इस कैंडल के लो ब्रेक होंगे और फिर price नीचे चलने लगेगा। ठीक है, अब गैप डाउन हो जाए तो नहीं, है ना, price खुले थोड़ा ऊपर जाए, फिर जब लो ब्रेक होंगे, जब ये लो ब्रेक होंगे तब price गिरेगा। ठीक है, अच्छा अगर ये मान लेते हैं लो ब्रेक नहीं हुए तो मैंने क्या कहा, ये कैंडल एक ना एक मोमेंटम लेकर अब आएगा ही आएगा, तय है, या तो डाउन साइड लाए या अप साइड लाए। तो इसीलिए मैंने कहा आप सोचिए कि सिर्फ सेलर का कैंडल है, ऐसा नहीं है, यहाँ पर कंडीशन बदल सकती है। मैंने अभी एक आपको एक पॉइंट टच किया कि चाहे तो ये बायर अपनी पोजीशन, क्योंकि इसी के पैसे पर खतरा है, इसी ने 10% की बाइंग की थी, ये 5-10 रुपए के ऊपर price लेकर गया था, तो ये खरीदार है तो पैसे वाला, ऐसा नहीं है पैसा नहीं है इसके पास, बस एक सेलर के जाल में फंसता हुआ दिख रहा है, बस इतनी सी बात है। अगर ये चाहे तो अपनी पोजीशन बचा सकता है, फिर अगर इसने पोजीशन बचा लिया तो ये खरीदार भी इंटरेस्टेड हो जाएंगे, ध्यान रखिए, ये बायर भी इंटरेस्टेड होगा फिर। अच्छा, ये पोजीशन कैसे बचाएगा? ये जो सामने से सेलर इसके सामने बेचने की हिम्मत कर रहा है, जो सेलर, उसको काट दे दोबारा से। अब ये देखिए, ये कितना साइकोलॉजिकल टफ होता है। आप कोई भाव 100 रुपये पर खरीदिए, अभी कोई स्टॉक आप 100 रुपये पर खरीदिए, अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए, बहुत रियलिस्टिक अप्रोच बताता हूँ मैं, जितनी आपसे कॉन्सेप्ट डिस्कस करता हूँ, ठीक है, बहुत रियलिस्टिक होते हैं। कई लोग आकर सर कमेंट सेक्शन मैंने देखा, वो लोग लिखते हैं कि ये जो भी सिखा रहे हैं, हालांकि मेरे स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं, आप चाहें तो उनको पढ़ सकते हैं, रिव्यू कीजिए, आपको कमेंट सेक्शन में मिलेंगे वो लोग, है ना। हमारे स्टूडेंट्स हमेशा सपोर्ट करते हैं क्योंकि वो क्लासेस में आते हैं, चीज़ों को सीख रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, रोज़ उनको कुछ ना कुछ नया मिल रहा है, है ना। ये चीज़ें आप समझेंगे, हमारे स्टूडेंट्स नीचे कमेंट करते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो लोग हमेशा किसी को गिराने की कोशिश करेंगे, तो उनके पास क्या मिथ रहता है, तथ्य क्या रहता है, कहने के लिए कारण क्या है? कारण ये है उनके पास एक ही बात लिखेंगे कि अगर मैं, मेरी बात करेंगे सर वो लोग, है ना, मैं आपको सिखा रहा हूँ, मैं क्लासेस कर रहा हूँ, बोलेंगे कि ये पैसा क्यों चार्ज कर रहे हैं, ये फीस क्यों लेते हैं, ये बोल रहे हैं। एक बात बताइए, वो जो फीस है वो टाइम का वैल्यू है, वो मैं आपको तीन चार महीने समय दे रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, फिर समय मैं क्यों दे रहा हूँ? मैं आपको प्राइस एक्शन सिखाने का कोई, जितना मैं ऑथेंटिक, जितना रियलिस्टिक प्राइस एक्शन सिखाता हूँ सर, वन बाई वन एक एक कॉन्सेप्ट, जाकर सारे वीडियोस देख लीजिए, ठीक है। प्राइस एक्शन का कोई चार्ज, प्राइस एक्शन में आप लिमिट स्टॉप लॉस ले लेते हैं, ठीक है। जब आप हैजिंग सीखते हैं तो हैजिंग में बाई प्लस सेल का ट्रेड होता है, बाई और सेल साथ में। जब सेलिंग एक साथ आ जाती है, जब कहीं पर ऑप्शंस को, डेरिवेटिव को सेल करने की बात हो, तो वहां पर आपको एक मेंटर की जरूरत पड़ती है। क्यों? अगर आप सेलिंग विदाउट मेंटरिंग कर रहे हैं, मैं आपका मेंटर हूं, अगर मैं आपको मेंटरशिप में नहीं रखूंगा, मैं आपके ऊपर नज़र नहीं रखूंगा, मैंने ट्रेड कराया है, मैं उसको समय पर अपडेट करूंगा, मैं बताऊंगा इस पोजीशन को क्यों लिया गया, क्या कारण रहा, है ना। और आप डायरेक्ट जाइए, एक यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस सेल की कर दीजिए अड़ता इक्कीस नौ आठ सौ। कई लोग ऐसा करते हैं कि सेशन देख कर गए, अच्छा सेलिंग की बात ये तो कर रहे हैं, तो चलिए मैं अपनी तरफ से सेल कर देता हूँ, उनसे सीखने की क्या ज़रूरत है। तो आप क्या करेंगे, सेल कर देंगे। अगर बाजार यहाँ से हज़ार पॉइंट गिर गया तो हज़ार पॉइंट का लॉस हो जाएगा सर। सेलिंग नहीं करना है, हैजिंग करना है। हैजिंग और सेलिंग में एक डिफरेंस है। तो ये मेंटोरशिप की जो ज़रूरत है कि एक एक कॉन्सेप्ट आपको क्लास में सीखना होगा और live market में उसको ट्रेड करना होगा, और वो भी मेरे संरक्षण में आकर करना होगा। जो मैं बताऊंगा उसी तरीके से आगे बढ़ना है। और ये जब करेंगे तो मेरा समझ आएगा ना सर, तो मेरे टाइम की एक वैल्यू, कीमत होगी कि नहीं होगी। और मैं दो चार पाँच दिन ये वेबिनार सीरीज नहीं करता हूँ, ये मेरा काम नहीं है। मैं आपको एक प्रोडक्टिव लर्निंग दूंगा, एक सेशन रेगुलर बेसिस पे, और उसको तीन चार पाँच महीने तक कमांड आपके डेली क्लास चल रहे हैं, डेली आप सीख रहे हैं, उसके बाद live market में उसको आप ट्रेड कर रहे हैं, तो वो उसका वैल्यू है। बहुत कम चार्ज करता हूँ सर, आपको मैं यकीन से बोल रहा हूँ, बहुत कम पैसा मैं आपसे ले रहा हूँ। अगर जो चीज़ें मैं आपको वैल्यू सिखा रहा हूँ उसकी वैल्यू अगर आप कैलकुलेट कर लें तो पे करने लायक नहीं रह पाएंगे, ठीक है। बहुत पैसा कम चार्ज करता हूँ। आप इस वैल्यू, वैल्यू को नॉमिनल मान लीजिए, आपके एक लॉस के बराबर मैं चार्ज नहीं करता, ठीक है। और प्राइस एक्शन तो मैं फ्री ऑफ, जो बायर बनना चाहता है, price action free of cost आपको सिखा रहा हूँ, कोई पैसा नहीं चार्ज करता। क्यों? इसमें आपका मैं बताता हूँ स्किल है, इस पर आप स्किल पे प्रैक्टिस करना होगा और लिमिट स्टॉप लॉस पे प्रैक्टिस करना होगा।
ठीक है? और समय लगेगा, आसानी से होगा नहीं, है ना? क्लासेस में आएँगे तो इस पर भी प्रैक्टिस कराता हूँ अलग से। तो मेंटोरशिप में जब आते हैं तो समय की वैल्यू रहती है सर, टाइम है सर मेरा, है ना? मैं उतने समय में अपने जो मेरे पोर्टफोलियोज हैं उनको मैं देखूँ और कई सारी ट्रेडिंग में सब कुछ सब कुछ कर सकता हूँ। वो समय भी मुझे आपको उसमें से निकाल कर आपको देना होता है, तो उसकी कुछ वैल्यू होगी कि नहीं होगी, वो मैं आपसे चार्ज कर रहा हूँ, ठीक है? तो ये कहना मैं इन सारी चीज़ों को निरर्थक मानता हूँ सर, है ना? और जो लोग मेरे हैं स्टूडेंट्स वो आपको कमेंट सेक्शन को ओपन करके देखेंगे तो दिख जाएंगे, ठीक है? चलिए, तो मैंने क्या बताया, यहाँ पर इस कैंडल में अब कोई बचा सकता है तो वो बायर खुद को खुद ही बचा सकता है और कोई नहीं, ठीक है? बायर चाहे वही खुद को यहाँ पर सेव कर सकता है और कोई नहीं करेगा। कैसे? अब वो इस कैंडल के लो के नीचे कोई एक घंटे की क्लोजिंग ना होने दे और इसी कैंडल के दोबारा जितनी नौ रुपए की बिकवाली आई, जैसे 200 से प्राइस 210 गया था और अब 201 आ गया, तो इस सेलर को काट दे। जितने खरीदार नीरस हो गए जो खरीदना नहीं चाह रहे हैं, एक कैंडल बायर धीरे धीरे बनाए और इस सेलर को काट कर मतलब ये हाई ब्रेक करा दे। तो किसी भी कैंडल में जिसमें अपर विक बड़ा होगा उसके लो ब्रेक होंगे तो डाउनवर्ड्स मोमेंटम, और उसकी हाई ब्रेक हो गए तो अप साइड बहुत बड़ा मोमेंटम, ठीक है? तो इस कैंडल में सिर्फ लोअर साइड मोमेंटम मत देखा कीजिए। अभी हम कंसोलिडेशन जोन में हैं, हमारा व्यू न्यूट्रल है। आप ये कह दीजिए हर हाल में बाजार गिरेगा, बिल्कुल गलत कह रहे हैं आप। मैंने बताया ना ये हाथियों की लड़ाई, बड़े बड़े हजार करोड़ के बायर से लड़ रहे हैं और आप वहां पर अजम्पशन कर रहे हैं, पैसा लगाइएगा नहीं। लो ब्रेक होने दीजिए, शॉर्ट कीजिएगा, हाई ब्रेक हो जाए लॉन्ग कीजिए, ठीक है? क्लियर हुआ? मुझे लगता है अब आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे, ठीक है? इस इतने बड़े सेलर को जो बायर काट देगा और एक बार खरीदारी करने के बाद उसका मॉरल डाउन हो जाता है सर, है ना? आप सौ रुपए का स्टॉक खरीदिए, अभी एक सौ बीस हो जाए और वो लौट कर कॉस्ट पर आ जाए तो अपनी क्वांटिटी भी आप काट कर भागिएगा। उसके बावजूद अगर सौ आने के बाद आप खरीद रहे हैं तो आप क्या करेंगे? इसका मतलब है आपका माइंडसेट बहुत क्लियर है कि ये प्राइस ऊपर जाने वाला है, तभी आप खरीद रहे हैं। इसी तरीके का अगर कोई बायर ने खरीदा, प्राइस दस परसेंट चल कर गया, फिर लौट कर वहीं आ गया, वो भी अपनी क्वांटिटी काट देना चाहिए, प्राइस को लो ब्रेक करना चाहिए, गिरना चाहिए, है ना? उसके बावजूद अगर वो खरीद कर ले जा रहा है, मतलब वो कहीं ना कहीं बहुत पॉजिटिव अप्रोच रख रहा है, और इतनी बड़ी खरीदारी जो खरीदार करेगा उसको देखकर कितने बायर्स अट्रैक्ट हो जाएंगे इस प्राइस की तरफ, तो बड़ी डिमांड आती है। एक इन्वर्टेड हैमर प्राइस जिसके अपर विक बड़ा हो गया हो उसके हाई लो दोनों मार्क किए जाते हैं, जबकि कब? जब वो एक कंसोलिडेशन फेज में इस तरीके के एम फॉर्मेशन के पास बनाओ। एक इस तरीके का कैंडल आपको या तो सपोर्ट के पास देखने को मिलता है या रेजिस्टेंस के पास। अभी रेजिस्टेंस के पास बना है, इसके हाई ब्रेक होंगे तो ये अप ट्रेंड में जाएगा। अगर लो ब्रेक होंगे, दो कैंडल कॉन्जिक्यूटिव ये लो ब्रेक हो जाए, तब कहीं शॉर्ट कीजिएगा इंट्राडे में। और पोजिशनल तो इसके बाद, इसके पहले तो करना नहीं। यहाँ पर बायर्स बैठे, ये मोमेंटम यहाँ तक ओवर हो जाता है, फिर प्राइस लौट जाएगा, ठीक है, ये हो सकता है। चलिए आज के लिए पर्याप्त है। कोई भी डाउट रहेगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हमसे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास कॉन्टैक्ट डिटेल है, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। शुभ रात्रि, धन्यवाद।